तो दोस्तों, जो है आप लोगों को बहुत-बहुत बधाई हो, क्योंकि आप लोगों का जो अंदोलन हो रहा था, वो अंदोलन जो है मतलब, माना जाए तो एक तरह से जो आप लोगों का सफल हुआ है, क्योंकि अभी जो है railway news निकाला है कि जो RRB NTPC का जो result आया था और जो group D, CVT, 2 भी जो है लेने की बात कही गई उसको जो है फिलहाल रोका गया है और एक committee बना दिया गया है जो इस मतलब जो student का जो अंदोलन हो रहा है उस बिंदू पे एक अपना पूरा सुजहाव देगा क्या की जो ये result जो निकला है NTPC का मतलब इसको क्या किस तरह से निकाला जाए जो student का जो अंदोलन हो रहा है वन कंडिडेट वन डिजल करके इस पे भी बात की जाएगी और ये जो मतलब group D का जो CVT 2 होगा उस पे भी अपना सुजहाव देगी कि जो है लिया जाए या ना लिया जाए ओके तो आईए देखें कि ये क्या मतलब जो है निकाला है railway ये आपका आज का है 26 जनवरी का है ओके और ये अभी भी जो अतिहाल में आया है news तो आपका ये पर लेते हैं क्या है कि जो है ongoing requirements by RRB is constitution of high power committee मतलब जो अभी भरती प्रकिरिया जो चालू है RRB के द्वारा उसके लिए एक constitution मतलब एक संविधान या फिर कई committee एक high power ठीक है एक committee बनाया गया है देखने के लिए क्या तो एक high power committee has been formed to look into the concerned and doubt to raise by candidate in a day in regard to results of first stage computer test of cn नमर या of non-technical popular category ntpc मतलब जो student का जो concern है उनकी जो बाते है और उनके द्वारा जो doubt उठाया गया है जो नतलब बाते जो है उठाई गई है वो जो है result को लेके उसके लिए एक committee बना है इस committee में पांच आदमी है और इस committee का जो अध्यक्ष यह वो आपका कौन है जो है दिपक पिटर है ओके और यह पांचों आदमी अपना जो है जो है रिकमेंडेशन देंगे क्या देंगे पॉइंट क्या है दी कमीटी आईए यहां से देखते हैं कि दी कमीटी विल गो इन्टो फॉलोईंग इसू रेजड बाइ कंडिडेट एन गिव रिकमेंडेशन अतलब जो कंडिडेट की द्वारा जुमुद्दा उठाया गया है क्या है आपका पहला नमर है कि results of first stage CVT मतलब जो आति NTPC का आया है and methodology used for shortlisted candidate for second stage CVT without affecting existing shortlisted candidate मतलब तो जो है जिनका result आ गया है उनका तो result तो मतलब पका ही है उनको मतलब भी नहीं कि अब भीवाज किया जाएगा तो उनका जो है निकाल दिया जाएगा ऐसा नहीं होगा एक method बताएगा और क्या यहीं होगा जो student जो अंदोलन कर रहे थे वन candidate वन जो है result वहीं होने वाला है क्योंकि नहीं होगा तो अंदोलन और इसमें बिहार के student तो रहते हैं यह ठीक है फिदा जो है राजंद अगर स्टेस अंजाम वह तो होगा तो एक ही उपाय होगा वन candidate वन जो है result होगा ओके तो आप लोग इसके लिए हिस्चिंत रही और आप लोगों को एक तरह सती अंदोलन जो है मान लिजे कि सपाल हुआ और सकेंड क्या है introduction of second stage cbt in san rrc यह मतलब जो group d का जो है उसके लिए second stage जो है आति एक्जाम के लिए अभी जो कहा गया है उसके लिए कुछ जो है मतलब इंट्र जो है introduction भी देगा क्या वह थी होना चाहिए नहीं होना चाहिए क्या है नहीं है ओके आईए अब है जो आति आप लोगों के लिए भी दिया है railway क्या the candidate can lodge their concerns and suggestions to the committee at following email ID मतलब इस email ID पर rrb committee at the rate railnet.gov.in इस email ID पर आप लोग Hindi English कुछ में भी आपका जो मुद्दा है कैसे आति आना चाहिए result का मतलब क्या आना चाहिए परकिरिया group D का cbt2 लिया जाना चाहिए या नहीं कैसे हो आप लोग अपना भी सुझाब जो है दीजिए आप लोगों से भी या candidate से भी जो railway सुझाब मांगा है ठेखिए अंदोलन का असर क्या होता है यही railway था जो दो दिन पहले तक अपना पुडा का पुडा जो लेखता था क्या notice की हम परकिरिया अच्छा हुआ है यह हुआ है इक यह है वीस गुना करके दिये है ठीक है ना मतलब जो है इस बेकेन्सी के लिए इतना गुना है इसके लिए इतना गुना मतलब हम जो कहे त्यूक किये है लेकिन भाई आप candidate उतना नहीं दिया आप जो है रॉल नंबर उतना दिये हैं ठीक है ना अप एक कंडिडेट को पांच बार दिये हैं आप उसको काउंट कर रहे हैं पांच रिजल्ट का तो यह थोरा जो है ना इनसाफी है अंदोलन में तागत होता है अंदोलन से भारत आजाद हुआ था तो यह आप लोग जो है साफ साफ देख सकते हैं टुईटर पे जो हुआ था और फिर जो है इधर तिन चार दिन से जो भी रेलवे पे प्लेटफॉर्म पे स्टेसन पे जो अंदोलन होड़ा है खासकर बिहार म तो इसके लिए रेलवे ने यह कदम उठाया है और यह जाइड सी भी है बात क्योंकि जो है रेलवे में मेली बिहार से ही स्टूडेंट आधिकतर रहते हैं और उसके बाद यूपी अड़ से ठीक है ना तो यूपी में तो उठा नहीं स्टार तो बिहार से हुआ है तो अच समत है तो अच्छा है आप लोग किजिए और आपका है क्या आगे आगे है कि इस पूरे मुद्दे पर बात करके कमीटी अपना जो है ठीक कमेंडेशन देगा और कंडिडेट जो है कंडिडेट्स आर गीवें थिरी विक्स टाइम अप टू इतना मतलब सुलो फड़वरी त ओके और क्या है आगे कि चार मार्च तक एंड कमीटी आप्टर जो है एकजामीनिंग दीज कंसर्ण विल सम्मिट इट्स डिकमेंडेशन बाई फोर्थ मार्च मतलब चार मार्च तक यह कमीटी अपना जो है रिपोर्ट सोंपेगी क्या करना चाहिए और नहीं कैसे निकालन चाहिए रिजल्ट अरडवी एंटी पीसी का और सीबी टी टू गुरूब डी का जो है मतलब होगा या नहीं ओके और अंतिम में लिखा है कि इन भीव अवदय भव मतलब इस सभी को देखके उपड़्यूक्त सभी को देखके आपका सकेंड एस्टेट जो है एंटी पीसी का और फर्स्ट एस्टेट जो है स्टेज आरडवी गुरूब डी का जो एकजाम है वो अभी अस्थागित की जाती है फुस्ट पॉंड ओके हाँ तो यह अब कुछ भी आएगा गुरूब डी को लेकर जो है डेट आए सब होगा अब कब चार मार्च के बाद ओके तो दोस्तों यही जो है नया न्यूज था और अच्छा था खुश खबड़ी का था न्यूज तो सचे के आप लोग से सेर करें तो दोस्तों आप लोग यह जो है मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब लीजिए कर औ आप जो है देखते रहिए आपको एक्जाम में बहुत ही हल्फ होगा तो दोस्तों मिलते हैं अच्छा से न्यूज वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों